नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रुचि, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel Taste Ka Pitara में। आज हम बनाएंगे व्रत वाले आलू। वैसे तो बनाना इन्हें बहुत ही ज़्यादा आसान है, लेकिन इनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा शानदार होता है। घर के सभी लोग व्रत वाले आलू पसंद करते हैं और मैं कैसे बनाती हूँ उसकी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। चलिए शेयर करती हूँ आपके साथ कि ईज़िली आप व्रत वाले आलू कैसे बना सकते हैं। व्रत वाले आलू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर आलू को उबाल कर छील कर ले लिया है और उसे थोड़ा मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे टुकड़ों में नहीं काटना है। जैसे अगर आपके पास बड़ी आलू है तो उसे आठ टुकड़ों में कर दें और अगर छोटी है तो उसे चार या फिर दो, अकॉर्डिंगली जिस साइज़ की है उसके हिसाब से काट दें। बहुत ज़्यादा छोटा टुकड़ा नहीं करना है, कहने का मतलब ये है। यहाँ पर मैंने सब कुछ पहले ही करके रखा था, आलू उबाल ली है, छील ली है, सब कुछ करके रेडी रखा। आलू यहाँ पर मैंने थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ली है क्योंकि जैसे मैंने पहले ही बताया कि मेरे घर में सभी को ये वाली आलू ज़्यादा पसंद आती है, तो इसलिए जो व्रत है उनके लिए भी बन रही है और जो व्रत नहीं है वो भी इस आलू को खाएंगे, इसलिए क्वांटिटी ज़्यादा है। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसकी क्वांटिटी ले लें। यहाँ पर मैंने सारी आलू को कट करके तैयार कर लिया है और जो आलू आपस में चिपके हुए हैं कट करने के बाद उसे भी हम खोल देंगे। उसके बाद हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पर गर्म होने के लिए। उसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून घी। मैंने यहाँ पर आलू ज़्यादा ली है इसलिए दो टेबल स्पून घी डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप एक टेबल स्पून घी में भी बना सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत जीरा, तीन से चार हरी मिर्च, आपको जितनी ज़रूरत हो, जितना तीखा आप खाते हो उस हिसाब से ले लें। उसके बाद मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को थोड़ा रफली काट लिया है। उसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर हमारे थोड़े जल्दी गल जाएंगे। इन्हें हमें थोड़ी देर के लिए पका लेना है जब तक टमाटर गलते नहीं हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं टमाटर हमारे थोड़े से गल चुके हैं, ये मशी हो चुके हैं। हम इन्हें थोड़ा सा मैश कर देंगे। टमाटर अगर आप चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर हम पहले आलू डाल देंगे टमाटर बाद में डालेंगे तो टमाटर हमारे अच्छे से गलेंगे नहीं, इसलिए मैं टमाटर पहले ही ऐड कर देती हूँ। अगर मैं आलू में टमाटर डाल रही हूँ तो, अगर नहीं डाल रहे हैं तो कोई बात नहीं है। जब हमारे टमाटर मशे हो जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया मैं अभी थोड़ा डाल रही हूँ, मुट्ठी भर जितना, बाद में फिर से हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया का फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। व्रत वाले आलू में हरे धनिया का बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल होता है, इसलिए अगर आपके पास हो तो ज़रूर डाल दें। उसके बाद जो हमने आलू ली थी कट करके उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए फ्राई करेंगे थोड़ी देर के लिए। आलू को अच्छे से मिक्स करते हुए उसमें सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि मसाला हर आलू के पास अच्छे से पहुंच जाए। हमने मसाले में ही नमक ऐड कर दिया था, तो नमक आलू में ऐड करने का टेंशन नहीं है। कभी-कभार होता है कि अगर हम पहले नमक नहीं डालते और बाद में सूखी आलू में नमक डालते हैं तो नमक हमारी कहीं एक जगह पर जाकर चिपक जाता है और वो अच्छे से मिलता नहीं सब जगह तो कहीं नमक ज़्यादा लगता है और कहीं कम लगता है। इसलिए आप शुरुआत में ही मसाले में ही ऐड कर दें, इससे नमक इवनली चारों तरफ़ आलू में फैल जाता है। यहाँ पर मैंने आलू को थोड़ी देर के लिए पका लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नींबू का रस। जब आपको ऐसा लगे कि हमारे आलू लगभग बनकर तैयार हो गए हैं, तब हमें ऐड करना है नींबू का रस। यहाँ पर मैंने एक नींबू का रस ले लिया है, उसे डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे मूंगफली का दरदरा पिसा हुआ पाउडर। मैंने मूंगफली को ड्राई रोस्ट करके उसका छिलका उतार कर दरदरा पीस कर पाउडर बनाकर रखा हुआ है। जब भी कोई व्रत वाली रेसिपी बनाती हूँ तो उसमें ऐड कर देती हूँ। उसे डालकर अच्छे से आलू में मिक्स करेंगे। हमारे आलू बनकर तैयार हो चुके हैं। आप चाहें तो इस स्टेज पर आलू को नीचे उतार सकते हैं गैस के, लेकिन अगर आपको मेरी तरह थोड़े क्रंची आलू पसंद है जिनमें ब्राउन सी कोटिंग हो जाती है तो आप इसे 15-20 मिनट के लिए धीमी आंच पर थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। और हमारे व्रत वाले आलू बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें सर्व करेंगे। हमारे व्रत वाले आलू बहुत ही आसानी से फटाफट से बनकर तैयार हो जाते हैं। आपको इसके सारे इंग्रेडिएंट आपके किचन में मिल जाएँगे। ये बनाने में जितने आसान है, खाने में उतने ही ज़्यादा टेस्टी और सुकून वाला खाना जिसे कहते हैं वो है। इसे आप व्रत में कभी भी किसी भी दिन खा सकते हैं और कितनी भी दिन खा सकते हैं। जैसे आपकी नवरात्रि चल रही है तो आप इसे तीन से चार दिन आराम से खा सकते हैं। आपको ये इसे खाकर बोरियत बिल्कुल भी नहीं होगी। आपको हमारे आलू की रेसिपी कैसी लगी और आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप आलू किस तरह से बनाते हैं। अगर आपके पास कोई यूनिक आइडिया है तो हमारे साथ शेयर कीजिए। और कमेंट में ये भी बताइएगा कि क्या आप बचपन में व्रत इसलिए रखना चाहते थे क्योंकि आपको व्रत वाले आलू खाने थे। अगर आप भी मेरी तरह हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye and take care. और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। Thank you.